सोडियम जो है बेसिकली जब हम बात करते हैं तो मादनी नमकियात में से एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट मादनी नमकियात है जो कि हमें हमारी बॉडी में बहुत ही अच्छी क्वांटिटी में रिक्वायर होता है। क्यों रिक्वायर होता है, इसके बहुत से रीज़न्स हैं, क्योंकि इसके बहुत से ऐसे काम हैं जो कि ये हमारे जिस्म में सर अंजाम दे रहा होता है। जब हम बात करते हैं सोडियम की तो तकरीबन ज़ीरो इशारिया एक पाँच फ़ीसद सोडियम जो है वो हमारे जिस्म में पाया जाता है। कुछ सोडियम जो है वो सेल्स के अंदर पाया जाता है, जबकि कुछ सोडियम ऐसा है जो कि सेल्स के बाहर हमारी बॉडी में जितने फ्लूइड्स होते हैं उनमें पाया जाता है। इसका बहुत इंपॉर्टेंट काम जो है वो हमारे जिस्म के ढांचे को एक ख़ास किस्म की शक्ल देना और उसकी मजबूती देना और उसके साथ साथ स्ट्रेंथन करने की सूरत में भी जो है वो ये सर अंजाम दे रहा होता है। जब हम बात करते हैं सोडियम की और फ़ौरन से जो हमारे जहन में चीज़ आती है वो खाने का नमक कहा जाता है। बिल्कुल खाने का नमक जो है एक सोडियम क्लोराइड उसको कहा जाता है। लेकिन जब हम सोडियम क्लोराइड की बात करते हैं या खाने की नमक की बात करते हैं तो इससे मेरी मुराद या हम सब डाइटिशियंस या हम डॉक्टर्स की जब बात करते हैं तो इससे सिर्फ ये मुराद नहीं होती कि आपने खाने के नमक पे फोकस करना है। जब हम सोडियम की बात करते हैं तो सोडियम आप ये समझ लें कि खाने के नमक का एक हिस्सा है जिसमें सोडियम और क्लोराइड दोनों पाए जाते हैं। इसके अलावा और बहुत से सोर्सेज हैं, बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो कि हम अपनी रोज़मर्रा लाइफ में कंज्यूम कर रहे होते हैं, डेली की बेसिस पे हम खा रहे होते हैं और उसमें नमक की काफ़ी मिकदार या सोडियम की काफ़ी मिकदार जो है वो पाई जाती है। जब हम लफ्ज़ या टर्मिनोलॉजी नमक इस्तेमाल करते हैं तो इससे मेरी मुराद सोडियम क्लोराइड ही होता है। अब नमक की भी बहुत सी अक़साम हैं, समुद्री नमक है, हिमालयन सॉल्ट है जो कि पहाड़ों से निकलता है, और इसके अलावा एक वो सिंथेटिक नमक जिसे सोडियम क्लोराइड कहा जाता है, इसकी भी बहुत सी अक़साम जो हैं वो आपके सामने अब मार्केट में अवेलेबल हैं। क्योंकि इसको इसलिए सोडियम क्लोराइड कहा जाता है और इसको इसलिए या फिर मैं प्रोसेस आप सॉल्ट भी कह सकते हैं या रिफाइंड सॉल्ट भी कहते हैं, और इसकी वजह से आपने देखा है कि इसका रंग जो है वो थोड़ा सफ़ेद हो जाता है। लेकिन जब हेल्थ बेनिफिट्स की बात की जाती है तो न्यू रिसर्चेज ये कह रही हैं कि रिफाइंड सॉल्ट की बजाय हिमालयन सॉल्ट जो कि पिंक सॉल्ट है, एक कुदरती नमक है, Pakistan में जो है इसकी वाफर मिकदार में ये निकलता है पहाड़ों से। इसके साथ साथ एक और सॉल्ट जिसे केल्टिक सॉल्ट कहते हैं और ये समुद्री नमक है जो कि समुद्र से इकट्ठा किया जाता है। ऑल्दो ये काफ़ी एक्सपेंसिव नमक है लेकिन और बहुत ज़्यादा बड़ी मिकदार में Pakistan में अवेलेबल भी नहीं होता, लेकिन फिर भी ये है कि हेल्थ बेनिफिट्स की जब बात करते हैं तो कहा जाता है कि इसमें भी क्योंकि बाकी मिनरल्स या बाकी जो है मादनी नमकियात वो काफ़ी मिकदार में पाए जाते हैं, इसलिए ये भी आपकी सेहत के लिए काफ़ी अच्छा है। जब बात करते हैं सोडियम क्लोराइड की तो अक्सर जो है स्टूडेंट्स के जहन में ये क्वेश्चन आता है कि अगर सोडियम क्लोराइड की बात की जा रही है और अगर मैंने ये कह दिया कि हमारी सोडियम की जो डेली रिक्वायरमेंट है वो तकरीबन तेईस सौ मिलीग्राम तक है, ठीक है, या फिर हम जब बात करते होते हैं चम्मच के हवाले से, तो एक जो चाय का चम्मच है वो पूरे दिन में हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन अगेन जब हम चाय के नमक की बात की बात कर रहे हैं तो इसमें यह है कि आपने उस नमक को भी काउंट करना है जो कि दूसरी खुराक में, लाइक सब्ज़ पत्तों वाली सब्जियों में, दूध में, या फिर वो चीज़ें जो कि हमें ज़मीन से हासिल हो रही हैं, तमाम किस्म की जो सब्जियां हैं उनमें कहीं ना कहीं गोश्त में नमक जो है वो पाया जाता है, तो आपने उसको भी साथ कैलकुलेशंस में लेकर आना होता है। हाइपरटेंशन की बात करते हैं या हाई ब्लड प्रेशर की बात करते हैं तो हाई ब्लड प्रेशर के जो मरीज़ हैं उनके लिए डॉक्टर हजरात जो हैं वो रिकमेंड करते हैं कि आप एक से दो ग्राम एक से दो ग्राम से जो ज़्यादा, यानी कि मैं दूसरे लफ्ज़ों में ये कह सकती हूँ कि 2000 मिलीग्राम से ज़्यादा जो है वो आपने नमक की कंजप्शन नहीं करनी, क्योंकि ये आपके जिस्म में खून के जो फ़िशार खून है उसको बुलंद होने का बायस हो सकता है या हाइपरटेंशन का बायस हो सकता है, या आम सादा अल्फाज जो कि हम सुनते हैं उसमें हाई ब्लड प्रेशर का कॉज या बाइस बन सकता है। अब ये किस तरीके से होता है, इसकी साइंस या जब हम बात करते हैं साइंटिफिकली तो इसमें यह है कि सेल्स के अंदर पोटेशियम है और सेल्स के बाहर जो है वो सोडियम होता है। अगर आपके खून में सोडियम की मिकदार ज़्यादा है तो सेल के अंदर का जो पानी है वो फ़ौरन से उसको डिज़ोल्व करने के लिए ऑस्मोसिस के थ्रू जो है वो सेल से बाहर आ जाता है। जब वो पानी सेल से बाहर आता है तो ऑब्वियसली जो हमारी जिस्म के अंदर एक्स्ट्रा सेलुलर जो फ्लूइड है उसकी क्वांटिटी या मिकदार बढ़ जाती है, और जब वो बढ़ जाती है तो इसका मतलब ये है कि वो ब्लड जो है हमारा ज़्यादा हो गया और वो फ़ौरन से जो है वो हमारे हार्ट को ज़्यादा काम करना पड़ पड़ना जो है वो शुरू हो जाएगा। और जब हमारा हार्ट जो है वो ज़्यादा काम करेगा तो ऑब्वियसली एकदम से जो है वो ब्लड का प्रेशर जो है वो ज़्यादा हो जाएगा और वो बढ़ जाएगा। इसलिए कहा जाता है कि नमक का इस्तेमाल कम किया जाए, और अगर कर भी रहे हैं तो उसके उसके बरक्स जो है वो एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ जो आपने जहन में रखनी है वो ये है कि पोटेशियम और दूसरे जो मिनरल्स हैं उनको भी साथ साथ में इस्तेमाल किया जाए ताकि जो एक बैलेंस है बॉडी के अंदर मिनरल एलिमेंट्स का वो बरकरार रहे। सोडियम हासिल करने के ज़राए के बारे में बात करते हैं। बड़ा ज़रिया तो ऑब्वियसली नमक है, लेकिन इसके अलावा जो है वो गोश्त, मछली, अंडे और दूध में भी पाया जाता है, मैंने आपको बताया। लेकिन ये ऑब्वियसली ये क्वांटिटी जो है ये सोडियम की बहुत ज़्यादा नहीं होती। ज़रूरत की बात करते हैं, वो हज़रात जो कि मज़दूरी हैं, मज़दूरी करते हैं या मज़दूर हैं, लेबर हज़रात जो होते हैं, आपने देखा है कि उनको चीनी और नमक दोनों की रिक्वायरमेंट ज़्यादा होती है। इसमें एक दो चीज़ें जो यहाँ पर आती हैं, चीनी की रिक्वायरमेंट इसलिए कि शायद वो आपको कैलोरी ज़्यादा जो है वो प्रोवाइड कर रही होती है ग्लूकोज़ की टर्म्स में, जो कि हमें काम करने के लिए रिक्वायर्ड हैं। और जब मैं नमक की बात करती हूँ तो लेबर जो है या मज़दूर तबका जो है जब वो धूप में काम कर रहा होता है तो आपने देखा कि पसीना बहुत ज़्यादा खारिज होने की वजह से उनके कपड़ों पे या उनके जिस्म पे सफ़ेद निशानात पड़ जाते हैं, तो वो एक किस्म की सोडियम है जो कि हमारे जिस्म से एक्सक्रीट हो रही है। इसलिए उनको बनस्बतन आम आदमी के जो कि दफ्तर में बैठ के काम कर रहा है या ठंडे कमरे में बैठ के काम कर रहे हैं या इंडोर काम कर रहे हैं, उनकी उनको निस्बतन जो ज़रूरत है वो थोड़ी सी ज़्यादा होती है। बच्चों की अगर मैं बात करूँ तो नॉर्मली तो हर जिन्स को और हर उम्र के लोगों को तकरीबन एक जैसी रिक्वायरमेंट होती है, लेकिन जिस तरह मैंने लेबर हज़रात की बात की या हम बच्चों की बात करते हैं, स्पेशली जब डायरिया या वॉमिटिंग बच्चों को शुरू हो जाता है तो उस वाले वक्त में उनको सोडियम की एक्स्ट्रा रिक्वायरमेंट जो होती है वो होती है। क्यों? क्योंकि बहुत सा जो सोडियम है या बहुत से जो मिनरल एलिमेंट्स हैं वो हमारे जब बच्चों की बात करते हैं तो वो फीसिस के थ्रू या फिर वॉमिट के थ्रू जो है वो जिस्म से निकल जाता है और फिर उसमें बच्चों की निढाली या फिर कमज़ोरी का बाइस बन सकता है। फिर इस सिलसिले में डॉक्टर हजरात फ़ौरन से रिकमेंड करते हैं कि उनको ओ आर एस जो है वो दिया जाए। बेसिकली ओ आर एस की जब मैं बात करती हूँ तो वो भी एक मिनरल वाटर है जिसमें मुख्तलिफ़ नमकियात जो हैं वो मुख्तलिफ़ क्वान्टिटीज़ में पाए जाते हैं। लेकिन अगर आपके पास ओ आर एस अवेलेबल नहीं तो इसका बहुत ही एक सादा और आसान सा तरीका ये है कि आप एक लीटर पानी को बॉईल करके ठंडा कर लें, उसमें आप छः लेवल चम्मच जो हैं वो चीनी के डालें और आधा चम्मच जो है वो नमक का डालें, तो ये आपको ओ आर एस का ही काम देगा, क्योंकि इससे आपकी जिस्म में जो तमाम इंपॉर्टेंट कार्बोहाइड्रेट्स चाहिए वो भी पूरे हो जाएंगे और साथ साथ में जो मिनरल्स आपको रिक्वायर्ड हैं, स्पेशली जो सोडियम रिक्वायर्ड है, तो वो उनकी उसकी ज़रूरत जो है वो भी पूरी हो जाएगी। फ़वाइद पे बात करते हैं, ये क्या करता है जी, हमारे जिस्म में पानी की कमी को जो है वो नहीं होने देता। इसके साथ साथ तेज़ाबी और गैर तेज़ाबी जितने भी हमारे जिस्म में मादे होते हैं उनको बढ़ने नहीं देता। आप ये कह सकते हैं कि हमारी पीएच को बैलेंस करता है जो कि रिक्वायर्ड है। सोडियम क्लोराइड जो है ये निशास्ता के हज़म होने में भी हेल्पफुल साबित होता है। इसके साथ साथ हमारे दिल और किडनी या गुर्दों के जो मुनासिब उसका जो काम है या फेल है उसके लिए भी सोडियम क्लोराइड की अहमियत जो है वो बहुत ही ज़्यादा है।